नमस्कार, इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी फ्यूचर्ज के इंपॉर्टेंट लेविल्स ये वीडियो हर वीकेंड अप्लोड होता है पहुत सारे लोगों ने मुझे ये बताया कि मैं जब वीडियो अप्लोड करता हूं तब उन्हें वो मिलता नहीं है उसके पीछे का रीजन है कि आपने मेरा चानल तो सब्सक्राइब कर दिया लेकिन आप बेल आइकॉन प्रेस करना भूल गए तो आप ये ध्यान में रखिए इस तरीके से आपने वो बेल आइकॉन भी प्रेस करना है ताकि वो वीडियो आप मिस ना करें इसके अगला वाला जो वीडियो अप्लोड होता है हर वीकेंड वो होता है इंपोर्टेंट लेविल्स नॉट टो मिस वो होते हैं स्टॉक फ्यूचर्स पे तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप मिस कर जाओगे अगर आपको अप्लोड किया हुआ वीडियो नहीं समझ मेरा नाम है मंदार जामसंडेकर और आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में इस सेशन में हम डिस्कस करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के फ्यूचर्स पे लेविल्स और वो भी इन कंटिनेशन विड़ पास्टरी ताकि वो लेविल्स आपके मन में आपको पैंक निफ्टी का नियर मन फ्यूचर का चार्ट दिखेगा स्टडी जो हमने लास्ट वीक भी डिस्कस किया वो उसी तरह इंटैक्ट है ताकि आपको समझ में आए कि प्राइस किस तरीके से लेविल्स को रिस्पेक्ट करता है तो इससे दो अब्जेक्टिव्स बिल्टा है तो शुरू करते हैं तो यह जो बैंक निफ्टी का चार्ट है आपको यहां पर दिखेगा फिलाल तो यह जो लेविल था इंपॉर्टेंट रेजिस्टन्स उसके उपर क्लोज हुआ है तो 30,800 के उपर क्लोज हुआ है वो एक पॉजिटिव है लेकिन यह जो यह तो दिखा रहा है लेकिन यह उपर का लेविल ब्रेक कर पाएगा या नहीं पाएगा यह अभी भी एक क्वेश्चन मार्क है तो आपने यह 30,800 का जो लेविल है यह वाच करना है 30,800 अगर नीचे में फिर से एक बार ब्रेक होता है यहां पर आपको दिखेगा Thursday को यह ब्रे अगर यह नीचे ब्रेक होता है और 30,800 के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू कर देता है तो यह फिर से एक बार 29,800 और 29,600 का लेविल नीचे की और यह टेस्ट करने को आ जाएगा तो यह 30,800 का बहुत important लेविल है यह आपने ट्रैक करना है यह इसके नीचे ट्रेड होता है तो मन्दी पक्की है सेलिंग आएगा उसके ऊपर सस्टेन होता है तो यह जो लेविल है 31,800 और 30,000 यह 31,800 का लेविल और 30,800 का सपोर्ट और 31,800 का रेजिस्टन्स यह 1000 रुपे का जो रेंज है उस रेंज में बैंक निफ्टी नेक्स्ट वीक ट्रेड करेगा तो यह लेविल वाच कीजे अब चलते हैं निफ्टी के चार्ट को अब यहाँ पे निफ्टी का नियर मन का चार्ट मैंने खुला हुआ है आपको बैंक निफ्टी की तरह सेम इस पे भी स्टेडी इंटैक दिखेगा 11,600 और 690 सपोर्ट बनता है और उपर में आल टाइम 12,000 to 12,100 यह रेजिस्टन्स बनते हैं यह यहाँ पर आपको दिखेगा कि थर्स्टे को जो डिप हुआ था तब 11,850 के लेविल पे उसे सपोर्ट मिला है तो वो भी एक इंपोर्टेंट लेविल बनता है नेक्स्ट वीट के लिए 11,850 अगर नीचे में तूपता है तो यह से एक बार 11,690 टेस्ट करने के लिए नीचे आ जाएगा ब्रेक आउट तो अब रेजिस्टन्स के ऊपर ही होना है यानि 12,100 के ऊपर अगर ब्रेक आउट आता है तो एक्स्ट्रीमली पॉजिटिव होगा मार्केट के लिए लेकिन उसके लिए कुछ तो ऑन दा पॉलिसी फ टाइम हाई का ब्रिक आउट आएगा क्योंकि अर्निंस जैसे हमें चाहिए उतने अच्छे नहीं है तो यह ध्यान में रखिए 12,000-12,100 का रेजिस्टन्स है यानि फिलाल निफ्टी और बैंक निफ्टी एक टकड़े रेजिस्टन्स के नीचे ट्रेड कर रहे हैं अगर 1,000-850 का सपोर्ट है यह अगर ब्रेक होता है तो यह नीचे 11,000-690, 660, 600 तक यह नीचे आ सकता है तो 11,000-850 का सपोर्ट इमीजिट वाच करना है अगले हफते की लिए तो यह तो था हमारा निफ्टी फ्यूटर पर व्यूटर इसी तरह हम हर वीकेंड निफ्टी और बैं सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकॉन पर प्रेस करना भूलिएगा नहीं अगर ये वीडियो आपको पसंद आते हैं तो इन्हें लाइप कीजिए आपके दोस्तों के साथ शेर कीजिए ताकि वो भी एक अच्छा डिसिजन ले पाए आपने मुझे इस वीडियो में जॉइन क किया इसलिए आपका धन्यवाद आपका मंदार जाम संडेकर